नर्मदे हर, नर्मदे हर, नर्मदे हर तीलक वाड़ा से निकलने के बाद हम पहुचे है मनी नागेश्वर उस तक पे भी था, इस तक पे भी है वही कथा इस थान से जुड़ी है ये मनी नागेश्वर मंदिर का हनुमान जी मंदिर हनुमान जी महालाद जय बजरंग बले के जय जय स्री राम स्री हनुमान जी महराज के सामने श्री गणपती महराज यह गणपती महराज का मंदिर स्री मनमाागणदी पते नमा ओम गणपते नमा सो यह गणपतां जय एक अदंताइ महरे वक्रदम्डाइन दिंहित अन्नों दल्न प्रचोदा यह थर् वक्रदम्ड महादाय स्र्यकूर्टी स्मप्रभप नेर्वेगनम गुर्मेदेव सर्वकार सम्सक्रकाणद enact मनी नागश्वर बहाद्यू नंदी के वी श्वर कदवादु जै कश्यक नागश्य न dav benefici छया स्रि रने चाय नमाल जैफ दचर लंग बली को जै जै स्री रामा отправ ओम नमा शिभाए ओम नमा शिभाए ओम नमा शिभाए ओम नमा शिभाए ओम नमपार्वतीपते हर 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 महाँ देवी मिनादेश्वर वगवान कीजौव ओम DRAMBAKAM Yaja Maheb 이상handhim गुष्टि वर्धनम पुर्वार कमी वबंधनान पृत्यर मुष्यर्मा मुष्यमा मुधात ओम नर्माते हर्मारे नर्माते हर्मारे यहाँ पर खथा है सकंद पुराणा नुसार मनी नागेश्वर तिर्थका महात्मया कश्य पुरुष की दो पत्निया कद्रू और विनिता के बीच एक बार विवाद हुआ कि उच्चई शवा अश्व श्वेत है या शाम विनिता सही थी कहा कि श्वेत है किन्तु कद्रू ने अपने शाम सर्प पुत्रों को उच्चे श्वा को लपेट कर शाम दिखेया इसा कहा धर्मप्राण मनी नागने माता की आग्या न मानी इसलिए कद्रू ने उसका त्याक किया इसलिए वह रोते रोते नर्वदा तट पर शिवार्चन के लिए आया उसके अश्रु से जो नदी का सर्जन हुआ उसे मनी अर्थात मेन नदी के नाम से जानते है विवाद में हारने विनिता कद्रु की दासी बन गई अभी हम नदी क्रॉस कर क्या है वो मेंड नदी थी इस तरफ विनता नंदन गरुड ने देखा कि माता विनता दास्त्व भोग रही है इसलिए कद्रु को गरुड जी ने कहा कि माता विनता को दास्त्व से मुक्त करने के लिए मैं क्या करू कद्रु ने अमरुत लाने के इस दर्म्यान इंद्र ने ब्राम्हन वेश में आकर कद्रु और सर्पो से कहा कि नर्वदास नानकर पवित्र होकर अमृत पान की जिये। और उसने मनिनाक को पुनस्विकर कर उसका अभिनन्दन किया बगवान अशुतोष शिवजी को प्रसंण कर मनिनाक यह स्तान पर आज भी निवास कर रहे हैं और यह तिर्थ मनिनागेश्वर नाम से प्रसिद्ध है मनिनागेश्वर महादेव की जय नर्मदेहर इसलिए सापो की दो-दो जुवा अपने को दिखती है नर्मदेहर नर्मदेहर